आखिर किसने बनवाया था केदारनात धाम मंदिर? केदारनात का ये सच आज तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं उत्तराखंड के रुद्र प्रयाक जिले में स्थित केदारनात धाम मंदिर सिर्फ एक मंदिर नहीं बलकि भक्तों की आस्था से जुड़ा एक ऐसा केंद्र है जहां जाने वाला भोलिनात के चरणों में अपना सब कुछ अर्पित कर देता ह उत्तराखंड के हिमाले परवत की गोद में बना केदारनात मंदिर बारहे जोतिरलंगों में सम्मिलित होने के साथ साथ चार धाम और पंच केदार में से भी एक है लेकिन इस मंदिर तक पहुँचकर बाबा भोलिनात का दर्शन करना इतना असान नहीं और बहुत कम ही को इतना ज्यादा खास बनाया अपरैल से लेकर नवंबर के बीच में खुलने वाले केदारनात का दर्शन करके भोलिनात के भक्त अम्रित का सुख पा लेते हैं तभी तो केवल देश से ही नहीं बलकि विदेशों से भी लोग केदारनात के दर्शन करने आते हैं लेकिन इस 2000 साल से भी पहले से केदारनाध धाम एक महत्वपूर्ण मंदिर रहा है। पर अगर हम इस एतिहासिक मंदिर के बारे में इतिहास कारों से पूछें तो उनमें से अधिकतर का कहना है कि इस मंदिर का निर्मान पांडवों ने पाप मुक्त होने के लिए करवाया। की बली चड़ गए फिर चाहे वो गुरु शिश्य का रिष्टा हो या फिर भाई-भाई का। 18 दिनों तक निरंतर कुरुक्षेत्र के भूमी पर कौर्वों और पांडवों की सेना खून बहा रही थी। जब महाभारत का युद्ध खत्म हुआ तो इस युद्ध में जीत तो पांडवों की हुई लेकिन तब तक उन्होंने भी बहुत कुछ खो दिया था। युद्ध समाप्त हुआ तो पांडव बैठ कर श्वी कृष्ण के साथ युद्ध के बारे में बाते कर रहे थे। उसके परिणाम के बारे में सोच रहे थे। तभी भगवान श्वी कृष् क्योंकि पांडवों के उपर ब्रह्म हत्या, गोत्र हत्या और गुरु हत्या जैसे कई सारे पाप चड़ चुके थे। जिसके लिए उनका प्रायश्शित करना बहुत जरूरी था। जब पांडवों ने श्री कृष्ण से इसका उपाय पूछा, तो उन्होंने बताया कि त देवल भगवान भोले नाथ ही तुम्हें दे सकते हैं, जिसके बाद सभी पांडव, भगवान श्री कृष्ण की आग्या और आशिरवात लेकर भगवान शिव से मिलने के लिए काशी की तरफ निकल चले। लेकिन भगवान शिव तो ठहरे तीनों लोगों की करता धरता, उन्हें तो पहले ही पांडवों के आने की खबर लग चुकी थी, शिव जी पांडवों से मिलना नहीं चाहते थी, क्योंकि भगवान शिव पांडवों द्वारा किये गए पापों से अत्यधिक क्रोधित हैं, इसलिए वो पांडवों से बिना मिले ही काशी से चले गए, प उन्होंने पांडवों को ज्यादा कुछ नहीं बताया। बस इतना बताया कि भोलिनाथ उनसे अत्यधिक क्रोधित है। और इसलिए वो पांडवों से मिलना नहीं चाहते। और हिमाले की ओर चले गए। अब प्राश्चित तो करना ही था। इसलिए सभी पांडव हिमाले की ओर निकल जाते हैं। जिसके लिए वो उत्राखंड के गडवाल ख्षितर में पहुँचते हैं। भगवान शिव भी पांडवों से चुपकर यहीं आये थे। जब भोलिनात को ये पता चलता है कि पांडव भी उनके पीछे-पीछे गडवाल आये हैं। उसके बाद वो एक उपाय निकालते हैं। गडवाल के पहाडों में कई सारे पशुग घास चर रहे थे। जिन्हें देखते ही भोलिनात उन्ही का हिस्सा बन जाते हैं। और बैल का रूप धारन करके वही पर घास करने लगे। जब पांडव गडवाल पहुचते हैं तो वो हर जगे भगवान शिव को ढूंडते हैं। लेकिन लाख कोशिश करने के बावजूद पांडवों को भगवान शिव नहीं मिले। पांडव सोचने लगे कि अगर भगवान शिव यहां नहीं है तो गए कहां। और फिर उन्हें ये आभास होता है कि भोलेनात कहीं ना कहीं इन्हीं पश्वों के बीच मौझूद हैं। और वो पांडवों से इतना क्रोधित हैं कि उनके सामने नहीं आना चाहते। इस बात को सोचकर महाभली भीम ने एक उपाय सोचा और अपने दोनों पैरों को पहाड़ी के दोनों सिरों पर टकाया और महादेव को ढूनने के लिए सभी पश्वों को अपने पैरों के बीच से निकालना शिरू कर दिया। भीम का विशालकाय और ताखतवर रूप देखकर वहां मौजूद सभी पशुपक्षि घबरा गए और इधर उधर भागने लगे। लेकिन उन्ही में से एक बैल ऐसा था जो बिना घबराय अपनी जगह पर स्तिर खड़ा रहा। उस बैल के ऊपर भीम के विशालकाय रूप का कोई प्रभाव नहीं पड़ा। जिसे देखकर भीम सहित सभी पांडव समझ गए कि हो नहो यही महादेव का रूप है जो बैल का अवतार लेकर हम से छुप रहे हैं। महादेव को भी यह समझ में आ गया कि पांडवों को उनके बारे में पता चल चुका है लेकिन फिर भी वो पांडवों से नहीं मिलना चाहती थी। इसी लिए उन्होंने एक ही जटके में बैल रूपी अवतार के साथ ही धरती में समाना शिरू किया और वो धीरे धीरे धरती के अंदर जाते रहे थे। पर निकले और आज उन्हीं अन्यस्थलों पर चार अन्यकेदार मौजूद है जैसे कि भगवान शिव के बैल रूपी अवतार का मुख रुद्रनाथ में, बुझाय तुंगनाथ में, नाभी मध्धमेहिश्वर में और जटाय कलपीश्वर में और इन्ही पांचों जगों को सम्मिलित रूप से पंच केदार के नाम से जाना जाता है, जो कोई भी भगवान शिव का सच्चा भक्त है और उनकी दर्शन करना चाहता है, वो पंच केदार के दर्शन करना कभी नहीं भूलता। शिवजी के बाकी चार अंग अलग-अलग स्थानों पर प्रकेट होने का ग्यात हुआ, तब उन्होंने शिव की महिमा को समझ लिया, इसके बाद पांडवों ने इन पांचों जगों पर शिवलिंग के स्थापना करके शिव मंदर का निर्मान करवाया, तब जाकर कहीं केदारनात मंदर की निर्मान को और आगे बढ़ाया, और यहाँ पर आम लोगों को पूजा करने की अनुमती प्रदान करी, इसलिए केदारनात मंदर में जनमेजह का योगदान माना जाता है, पर समय के साथ ही पांडवों द्वारा बनाया गया, ये मंदर जरजर हो गया, और कई जगह से ख़ती ग्रस्त हो गया, लेकिन जब भारत की भूमी में शंकराचार्य ने जनम लिया और उन्होंने संपून भारत भूमी की पैदल यात्रा करी, तो उन्होंने चारों दिशाओं में चार धाम की स्थापना करी, और उस वक्त आदी शंकराचार्य ने केदा केदारनाथ मंदिर का पुनहे निर्मान करवाया, जो आज भी उत्तराखंड में मजबूती के साथ खड़ा हुआ है, तो क्या आप भविश्य में ये अनुभव लेना चाहेंगे, या फिर क्या आप केदारनाथ की यात्रा कर चुके है, अपना जवाब कॉमेंट्स में बता के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, धन्यवाद.